क्यूरियस English में आपका स्वागत है। आज का वर्ड है पी ओ यू आर. इसे प्रोनाउंस किया जाता है पुअर। इसका English meaning है to serve a drink to somebody by letting it flow from a container into a cup और ग्लास। यानी जब कोई तरल पदार्थ या सामग्री एक स्थान से दूसरे स्थान पर डाली जाती है उसे कहा जाता है पोर। इसका हिंदी मतलब है डालना। सेंटेंस में कैसे प्रयोग किया जाता है एक उदाहरण में समझते हैं। Pour the sauce over the pasta, यानी पास्ता के ऊपर सॉस डालें। इसी के साथ मिलते हैं एक नए वीडियो में। ऐसे ही चैनल के साथ जुड़े रहिए, हर दिन नए नए वर्ड सीखते रहिए। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।